हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करने जा रहे हैं Mathematics की worksheet नंबर 40 और class 10। सबसे पहले अपना name, class teacher name, date mention करेंगे और उसके बाद अपनी worksheet स्टार्ट करेंगे। आज का आपका टॉपिक है problems based on heights and distances, 30 degree, 45 degree and 60 degree. Okay, heights and distances पे बेस्ड जो प्रॉब्लम्स हैं हम उन्हें समझेंगे, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। उससे पहले आपको सबसे पहले दिया गया है कि रिकॉल एंड आंसर, आपको एक बार रिवाइज करना है और आंसर देना है आपने जो लास्ट वर्कशीट्स की उनके बेस्ड पे। पहला क्वेश्चन है कि है कि the angle of elevation, angle of elevation है, uh, of the top of the tower from a point on ground is 30 degree. If the height of the tower is doubled, ठीक है, then the angle of elevation of its top will be. तो आपको बोला गया है कि अगर मान लीजिए कि क्या है, ए, ये एक टावर है, ठीक है, बोला गया है कि इसका जो 30 डिग्री का ये है एंगल ऑफ एलिवेशन ये दिया गया है और बोला गया है कि अगर हम डबल कर देते हैं, ठीक है, क्या कर देते हैं, इसको डबल कर देते हैं, किसको, अ, from a point on the ground. आप यहाँ पे बोला गया है कि if the height of the tower is doubled, कि अगर टावर ये है और हम इसको डबल कर दें तो अभी तो ये एंगल बन रहा था 30 डिग्री का, तो आपको बोला गया है कि जो ये एंगल है क्या ये भी एंगल ऑफ एलिवेशन क्या ये भी हो जाएगा डबल, 45 डिग्री, सेम और ट्रिपल। तो आपको बताना है कि एंगल किस में कन्वर्ट होगा। तो ये हम आंसर देखेंगे, बाकी क्वेश्चन भी पहले समझ लेते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है the angle of elevation of the, uh, some sun when the length of the shadow of a tree is root three times the height of tree is. तो आपको यहाँ पे बोला गया है कि एक ट्री है, ठीक है, और इसका जो शेडो है वो क्या है, root three times, root three times, ठीक है, ये इस-, ये ट्री है और इसका जो शेडो है मतलब इसकी जो परछाई है वो रूट थ्री टाइम्स जो है इसके क्या है, ज़्यादा है। तो आपको ये सॉल्व करना है, ओके, और फिर बताना है कि 30 डिग्री होगा, 45 डिग्री होगा, 60 डिग्री होगा या 90 डिग्री होगा, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि relation in H P and B, आपको बताना है एच हाइपोटेनस, अ, परपेंडिकुलर और बेस जो है इसमें क्या रिलेशन है। आपको यहाँ 45 डिग्री जो है दिया गया है कि एंगल जो है 45 डिग्री अगर है तो, तो यहाँ पे आपको बोला गया जो एच है, ठीक है, वो है रूट टू बी के बराबर, ओके। तो आपको पूछा गया है कि, अ, जो पी है, ठीक है, यहाँ पे आपको बोला गया है कि अब आपको ये बताना है कि जो एच है वो इक्वल डैश पी के होगा, ठीक है, तो आपको ये बताना है। तो ये तीनों ही सॉल्यूशन पहले देख लेते हैं कि हम इन्हें कैसे सॉल्व करें। सो जो आपका पहला क्वेश्चन है, अगर देखें रिकॉल एंड आंसर में, तो मैंने आपको इसे, अ, स्टेप बाय स्टेप समझा दिया है। ये खैर आपको सिर्फ इसमें छोटे-छोटे आपको टिक ही करना है, तो इसे शॉर्ट फॉर्म में समझा है, ज़्यादा डिटेलिंग में आंसर नहीं लिखा है, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन है आपका कि आपको बोला गया, अगर फिगर को आप देखें ध्यान से तो यहाँ पे आपको बोला गया है कि ट्राइंगल ए बी सी जो आपका बन रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपको बोला गया है कि अगर हम जो ये टार है, ठीक है, ये टार है, यहाँ तक जो है ये टार है, अगर हम इसको डबल कर देते हैं, ठीक है, ये टार है और इसको हमने डबल कर दिया टावर को, ठीक है, तो यहाँ पे आपको पूछा गया कि एंगल क्या होगा, तो एंगल डबल होगा, ठीक है, ट्रिपल होगा, 45 डिग्री होगा, या सेम ही रहेगा, ये आपको बताना है। तो सेम तो नहीं रहेगा क्योंकि डबल हो रहा है, तो डबल से ही पता चल जाता है कि सेम नहीं हो रहा। सो, हम इसे स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि tan thirty degree equal P by B होता है, तो टेन थर्टी डिग्री क्या होता है, वन अपॉन में रूट थ्री। तो पी और बी आपको पता है, ठीक है, क्या पता चल गया आपको कि जो परपेंडिकुलर और बेस है वो पता चल गया आपको, ठीक है। तो बेस कितना है, रूट थ्री, और जो परपेंडिकुलर है वो है वन, ठीक है, ये आपको यहाँ पे पता चल गया टेन थर्टी डिग्री से। अब आपको जो है टेन थर्टी डिग्री का डबल बोल दिया गया है कि जो एंगल अगर इसका डबल हो जाए, कि अगर टार जो है वो डबल हो गया, एंगल भी डबल हो गया, तो उसको अगर आप सॉल्व करें तो क्या देखेंगे कि मल्टीप्लाई करके वन अपॉन में रूट थ्री आ गया, ठीक है, जो आपने अभी सॉल्व किया है, ठीक है, जो टेन थर्टी डिग्री है कितना होता है, ये होता है वन अपॉन में रूट थ्री आपने लिखा, अगर इसे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू अपॉन में रूट थ्री। अब टू अपॉन में रूट थ्री अगर आप देखें तो आपको देखना है कि ये वैल्यू जो टेन सिक्सटी डिग्री होता है, जो कि अगर हम देखें तो थर्टी का डबल होता है ना, थर्टी का डबल क्या होता है, सिक्सटी डिग्री होता है। तो क्या ये दोनों जो हैं अगर इससे आप देखें तो यहाँ पे बोला गया है कि जो सिक्सटी डिग्री अगर डबल हो जाता है, ठीक है, थर्टी मल्टीप्लाई टू तो सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, ये इसका डबल हो जाएगा। तो डबल होने के लिए ये जो वैल्यू आई है क्या ये रूट टेन सिक्सटी डिग्री के बराबर है, नहीं है, क्योंकि टेन सिक्सटी डिग्री होता है root three, tan sixty degree क्या होता है रूट थ्री, और यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, यहाँ पे तो टेन थर्टी डिग्री को अगर डबल करें तो टू अपॉन में रूट थ्री आ रहा है, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है, टेन सिक्सटी डिग्री नहीं होगा। और उसके बाद जो है tan forty five degree, tan forty five degree अगर देखें पी बाई बी तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है वन, तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री तो वन है, वो भी डबल करने पे ऐसे नहीं आ रहा। उसके बाद है tan ninety degree, tan ninety degree क्या होता है, इन्फिनिटी, वो भी नहीं है। तो इससे क्या पता चला, इससे हमें ये पता चल गया कि अगर हम थर्टी डिग्री को मल्टीप्लाई करके देख लें, फोर्टी फाइव डिग्री में, नाइन्टी में, सिक्सटी में, हमने सब में चेक कर लिया, पर हमारी कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं आई जो कि हमें सेटिस्फाई करे। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि आपका जो आंसर है, ठीक है, वो चारों ऑप्शन में से कोई भी नहीं है, ठीक है। तो आपको अगर ये पॉइंट समझ, आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझना है तो एक बार रीड करिए क्वेश्चन, ठीक है, इन सभी स्टेप्स को समझने की कोशिश करिए तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन था उसमें बोला गया है कि In triangle A B C, triangle A B C है, इसमें आपको बोला गया है जो ए सी है, ठीक है, ये ए सी जो है ये क्या है, ये आपको बोला गया है जो ट्री है इसका शेडो जो है वो क्या है, रूट थ्री ज़्यादा है। मतलब आपको बोला गया है कि जो ए बी है, मतलब ये वाली लाइन, ठीक है, परपेंडिकुलर आपकी, ये बेस से क्या है, जो मतलब आपका जो बेस है, इस फिगर में आप देखें तो जो बेस है, ठीक है, ये बेस ए सी जो है ये क्या है, ये है equal root three A B के, मतलब ए बी से रूट थ्री गुना जो है बड़ा है। तो यहाँ पे आपके जो ए सी की वैल्यू है वो आपको रूट थ्री ए बी यहाँ से पता चल गई जो आपको गिवन है। उसके बाद है कॉट थीटा। अब कॉट थीटा क्या होता है, बी बाय पी होता है, ठीक है, बेस अपॉन में परपेंडिकुलर। तो यहाँ पे बेस क्या है, ए सी, और जो परपेंडिकुलर है वो ए बी है, ठीक है, ए बी और ए सी, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, आप जो ए सी की वैल्यू है, ठीक है, वो यहाँ पे पुट करेंगे। वैल्यू पुट की तो आपने देखा ए बी से ए बी कैंसिल हो गया, ए बी से ए बी कैंसिल हो गया, तो cot tan, sorry cot theta जो है वो किसके बराबर आ गया, रूट थ्री के, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है आपको क्या करना है, जो रूट थ्री होता है, ठीक है, रूट थ्री वो किसके बराबर होता है, वो होता है कॉट थर्टी के बराबर। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे कॉट थर्टी। अब कॉट से कॉट कैंसिल हो गया तो थीटा की वैल्यू क्या आ गई, थर्टी डिग्री आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री आ गई और आपका जो ऑप्शन फर्स्ट है वो यहाँ पे करेक्ट हो गया। देन जो आंसर थर्ड है, इसमें आपको बोला गया कि tan forty five degree equal P by B, जो टेन फोर्टी फाइव डिग्री होता है उस पहले तो टेन क्या होता है, पी बाई बी होता है। तो यहाँ पे टेन फोर्टी फाइव डिग्री आपको एंगल दिया हुआ है, टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है वन, ठीक है। उसके बाद पी बाई बी, अगर आप इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मैंने बताया जहाँ पे वन होता है, ठीक है, उसके नीचे अगर मतलब कोई भी नंबर है उसके नीचे अगर कुछ नहीं लिखा डिनोमिनेटर में तो उसके नीचे वन ही होता है, तो यहाँ भी वन ही है, ठीक है। तो अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, one multiply B equal one multiply P, तो ये हो जाएगा बी इक्वल पी, ठीक है। तो बेस और परपेंडिकुलर बराबर हो गए। तो यहाँ पे क्या है, जो आपका यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन था वो था कि जो हाइपोटेनस है वो इक्वल है रूट टू बी के। तो यहाँ से आपको क्या पता चल गया कि जो पी है वो बी के बराबर है, तो हाइपोटेनस इक्वल है रूट टू पी के, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे मैंने दोबारा लिख के आपको इसीलिए शो कर दिया है कि आपको समझ आ जाए। तो ये बहुत ईजी है और समझ जाएंगे आप। उसके बाद अब हम आ जाते हैं क्वेश्चंस पर।
तो जो पहला क्वेश्चन है इसे देख लेते हैं, इसमें क्या है। इसमें आपको बोला गया कि there is a small island in the middle of a hundred metre wide river and a tall tree stand on the island. तो आपको बोला गया कि हंड्रेड मीटर जो है वाइड रिवर, एक रिवर है वो कितनी है, हंड्रेड मीटर की है, ठीक है। और उसके बीच में क्या है, एक स्मॉल आइलैंड है, एक छोटा सा क्या है, आइलैंड है। A tall tree stand on the island, एक लंबा सा पेड़ है जो कि यहाँ पे क्या है, ठीक है, यहाँ पर है, स्थित है, ठीक है। उसके बाद आपको बोला गया है कि P and Q are the points directly opposite to each other, और बोला गया है कि जो P और Q हैं, ठीक है, ये दोनों पॉइंट क्या हैं, एक दूसरे के अपोजिट हैं, ठीक है, क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, मतलब विपरीत है। उसके बाद बोला गया है कि to each other on the two banks and in a line with the tree, मतलब ये आप जो ट्री है इसके अपोजिट में दोनों क्या है, जैसे नदी का किनारा होता है, यहाँ पे ये दोनों पॉइंट है P एंड Q, ओके। उसके बाद आपको बोला गया है कि if the angle of a elevation of the top of the tree from P and Q are thirty and forty five degree respectively, find the height of the tree. तो आपको बोला गया है कि अगर एक थर्टी फाइव, थर्टी डिग्री का है, दूसरा फोर्टी फाइव डिग्री का है, तो आपको बताना है कि हाइट क्या होगी किसकी, ट्री की, ठीक है। तो चलिए आंसर देख लेते हैं। आंसर है कि let O A be the tree और ट्री ऑफ हाइट एच मीटर, ठीक है। ओ ए जो है इसे हम एच मान लेते हैं, ठीक है, क्या मान लेते हैं, एच ए मान लेते हैं। ट्राइंगल पी ओ ए, कौन सा ट्राइंगल है, पी ओ ए, इस वाले ट्राइंगल में, और क्यू ओ ए इस वाले ट्राइंगल में। वी हैव, हमारे पास क्या है, चलिए इसे देख लेते हैं। टेन थर्टी डिग्री, हमने इसे जो ये है टेन थर्टी डिग्री लिया है, और ये क्या है फोर्टी फाइव डिग्री दिया है, तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री। अब टेन थर्टी डिग्री क्या होता है, ओ ए अपॉन में ओ पी, क्या होगा, ओ ए अपॉन में ओ पी, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। ऐसे ही क्या होगा कि टेन फोर्टी फाइव डिग्री भी क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, तो क्या हो जाएगा ओ ए अपॉन में ओ क्यू, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इनकी वैल्यूज पुट करेंगे। तो टेन थर्टी डिग्री होता है वन अपॉन में रूट थ्री, और ओ ए जो है हमने एच लेट किया है यहाँ पे, ओ पी हमें नहीं पता, ठीक है, तो ओ पी को हम as it is O P लिखेंगे। उसके बाद है forty five, tan forty five degree क्या होता है, वन होता है, ओ ए हमने यहाँ पे भी एच माना है, ठीक है, ओ ए यहाँ पर भी और यहाँ पर भी कॉमन है, ठीक है। फिर ओ क्यू जो है वो क्या है, वो है यहाँ पर हमारा, हमें नहीं पता, तो हम इसे एज इट इज़ वैसे ही लिखेंगे। तो यहाँ पे हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आप क्या देखेंगे कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने पे ओ पी जो है इक्वल हो जाएगा रूट थ्री एच के, ठीक है, और ओ क्यू हो जाएगा इक्वल एच के। उसके बाद यहाँ पे O P plus O Q, ठीक है, ओ पी और ओ क्यू को जब आप ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, पी क्यू पूरी लाइन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैंने लिख के ब्रैकेट में अभी इसलिए समझाया है कि आपको ये निकाल, अभी आप क्या सॉल्व कर रहे हैं, इसे सॉल्व कर रहे हैं इसमें से, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ओ पी और ओ क्यू जो है आपने अभी जो सॉल्व किया है इस अकॉर्डिंग आपकी इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। आप इन्हें ऐड करेंगे तो root three H plus H equal कितना, अगर आप इसमें एच कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा इक्वल, ब्रैकेट में root three plus one multiply H, ठीक है। सो यहाँ पे देयरफॉर पी की equal P Q equal hundred metre, तो पी क्यू आपको हंड्रेड मीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप इस, ये जो आपने जो फॉर्मूला लिखा था जिसके अकॉर्डिंग पहले आपने O P plus O Q सम जो है इसको इक्वेशन के रूप में सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो अब जो पी क्यू है हम इसको O P plus O Q के इक्वल रखेंगे। देन हम क्या करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे। तो पी क्यू कितना है, हंड्रेड है, O P plus O Q कितना है, रूट थ्री प्लस वन, ठीक है। और क्या है, होल जो है हम उसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, एच से, ओके। सो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो हंड्रेड है, ठीक है, इसके अपॉन में क्या आ जाएगा, रूट थ्री प्लस वन, ठीक है, ये साइड आ जाएगा। तो आप देखेंगे कुछ ऐसी वैल्यू आ जाएगी कि एच इक्वल हंड्रेड अपॉन में रूट थ्री प्लस वन, ठीक है। अब हम इसे रैशनलाइज कर देंगे किससे, रूट थ्री माइनस वन से, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों से, ठीक है। जब आप इसको रैशनलाइज करेंगे तो क्या होगा कि हंड्रेड से तो ये वाली वैल्यू डायरेक्ट मल्टीप्लाई हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा हंड्रेड और रूट थ्री माइनस वन, ठीक है, ब्रैकेट में। और उसके बाद जब आप रूट थ्री प्लस वन को रूट थ्री माइनस वन से करेंगे मल्टीप्लाई, तो आप देखेंगे कि रूट थ्री से रूट थ्री मल्टीप्लाई होके थ्री हो जाएगा, रूट थ्री से वन जो है मल्टीप्लाई होके कितना हो जाएगा, रूट थ्री, ठीक है, और ये माइनस का हो जाएगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ माइनस में है। फिर उसके बाद जो है वन रूट थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस में हो जाएगा क्योंकि यहाँ दोनों प्लस में है, और वन जो है वन से मल्टीप्लाई होके वन ही हो जाएगा पर माइनस में। तो यहाँ आप देखेंगे कि रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा क्योंकि एक माइनस के साइन में है और एक प्लस के साइन में है, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे कि थ्री से वन को माइनस कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे टू आ जाएगी वैल्यू में, और जो आपके ऊपर वैल्यू है वो क्या है, हंड्रेड रूट थ्री माइनस वन, ठीक है, ब्रैकेट में। तो यहाँ पे टू से कैंसिल हो जाएगा हंड्रेड, तो क्या हो जाएगा फिफ्टी, ठीक है। तो यहाँ पे एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एच इक्वल फिफ्टी, ठीक है, और ब्रैकेट में one point seven three two minus one, तो रूट थ्री जो होती है उसकी वैल्यू होती है one point seven three two, ठीक है, one point seven three two. तो इसको वन से माइनस करके और आप क्या कर देंगे, जो वैल्यू आएगी इन दोनों को माइनस करके उसको मल्टीप्लाई कर देंगे फिफ्टी से, तो आपका आंसर आ जाएगा एच की वैल्यू थर्टी सिक्स।
पॉइंट क्या हो जाएगा, six metre. Hence the height of the tree is thirty six point six metre. तो चलिए सेकंड क्वेश्चन कर लेते हैं। इसमें आपको बोला गया कि a vertical tower stands on a horizontal plane and is surmounted, surmounted by a vertical flag staff of height five metre. ठीक है, तो अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे फाइव मीटर इसकी हाइट दी गई है। ठीक है, और बोला गया है कि इस पे जो वर्टिकली, अ, फ्लैग स्टफ है, ठीक है, इसकी हाइट आपको बतानी है। At the point of the plane and the angle of elevation of the bottom are the, uh, and the top of the flag staff are forty five degree and sixty degree respectively. Find the height of the flag staff. अब अगर आप फिगर को देखें तो आपको ध्यान से समझ आएगा कि आपको बोला गया है कि ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है, इस पर एक वर्टिकली टावर जो है वो है, ठीक है, और इसके ऊपर एक फ्लैग स्टफ है। तो आपको बोला गया है जो फ्लैग स्टफ है, अगर हम यहाँ से देखें तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो सिक्सटी डिग्री का बन रहा है, और जो टार का है वो कितना बन रहा है, वो बन रहा है फोर्टी फाइव डिग्री का। तो आपको बताना क्या है, आपको ये वाली हाइट जो है वो दे रखी है फाइव मीटर, ठीक है, आपको ये वाली हाइट बतानी है। तो ये हम कैसे निकालेंगे, चलिए सॉल्यूशन देख लेते हैं। ठीक है, आपको बोला है कि a vertically flag staff height five metre, ठीक है, ये गिवन है। एंगल ऑफ एलिवेशन बॉटम से अगर देखें फ्लैग का तो कितना है, फोर्टी फाइव डिग्री। ठीक है, अगर हम देखें बॉटम से जो है फ्लैग तक का, मतलब जो आपका टार है उसका। उसके बाद है angle of elevation of the top, अगर टॉप तक देखें तो कितना है, सिक्सटी डिग्री का है। ठीक है, उसके बाद आपको बोला गया है कि फाइंड क्या करना है, the height of the flag staff की, जो फ्लैग स्टाफ है उसकी हाइट आपको बतानी है। Okay, in triangle A B C, जो ट्राइंगल ए बी सी है, अगर आप देखें ट्राइंगल ए बी सी, ये वाला ट्राइंगल, ठीक है, तो इसमें आप क्या करेंगे, जो बी सी है, ठीक है, बेस और ए बी जो है, ठीक है, इसकी हाइट ये आपको गिवन है, तो इससे आप बेस निकालेंगे। अगर इसका बेस निकल गया तो इस ट्राइंगल में आप क्या कर सकते हैं, इसकी हाइट निकाल लेंगे, और इसकी हाइट निकाल के क्या कर सकते हैं कि इसमें से माइनस करेंगे तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी। तो अब हम यही करेंगे कि बी सी जो है हमें गिवन नहीं है, ए बी हमें गिवन है, हम लिखेंगे कॉट फोर्टी फाइव डिग्री वन होता है, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, बी सी जो है वो फाइव मीटर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद है इन ट्राइंगल पी बी सी, अब हम ट्राइंगल पी बी सी जो है ये वाला ट्राइंगल लेंगे, ठीक है, और इसमें हम क्या करेंगे, जो पी बी है, ठीक है, ये हमें नहीं पता है, बी सी हमें पता चल गया क्योंकि अभी हमने निकाला है यहाँ पर, ठीक है, तो हम उसकी वैल्यू पुट करेंगे टेन सिक्सटी डिग्री। अब हमने यहाँ पे टेन सिक्सटी डिग्री ले लिया। आप अगर यहाँ पे भी टेन फोर्टी फाइव डिग्री लेते हैं तो कोई बात नहीं, आपका आंसर वही सेम आएगा। ओके, और कॉट फोर्टी फाइव डिग्री भी आप ले सकते हैं, ये भी गलत नहीं है। उसके बाद जो है आप इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा कि B A sorry P B जो है वो कितना आ जाएगा five root three metre. Okay, अब आपने यहाँ पे क्या निकाल ली, पी बी और बी सी जो है वैल्यू निकाली। बी सी आपने निकाली जिससे आप पी बी की वैल्यू निकाल सकें। अब आपके पास ये वैल्यू भी है और ये पूरी वैल्यू भी है, तो इस वैल्यू में से अगर ये वैल्यू माइनस कर देंगे तो कौन सी वैल्यू आ जाएगी, ये वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। सो अब हम यही करेंगे कि पी ए में से जो है, आप पी ए निकालने के लिए क्या करेंगे कि पी बी में से ए बी माइनस कर देंगे, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे जो पी बी है, ठीक है, वो कितना है, वो है five root three minus five, ठीक है, जो ए बी है वो है फाइव। तो यहाँ आप क्या करेंगे, फाइव कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा कि रूट थ्री माइनस वन हो जाएगा ब्रैकेट में। ओके, रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है, वन पॉइंट सेवन थ्री टू, ठीक है। तो यहाँ पे आप माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, zero point seven three two, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा three point six six metre, ठीक है। तो पी ए की वैल्यू आ गई, पी ए की वैल्यू क्या आ गई, three point six six metre. The height of the flag staff is three point six six metre. Okay, so आज मैंने आपको सिर्फ आंसर्स ही बताए हैं, मैंने आपको जो क्वेश्चंस है वो नहीं करवाए हैं, मतलब एग्जाम्पल्स जो हैं वो नहीं समझाए हैं। उसका रीज़न है क्योंकि वो एग्जाम्पल्स आप बहुत ईजिली समझ सकते हैं और टाइम की कमी होने की वजह से भी मैंने उसे नहीं समझाया है। लेकिन फिर भी अगर आप कहते हैं कि आपको समझना है, ठीक है, तो मैं समझा दूंगी, क्योंकि कुछ बच्चे कहते हैं कि मैम आप प्लीज़ आंसर करवा दीजिए बस, और एग्जाम्पल्स जो हैं उसे हम समझ जाते हैं। तो इसीलिए मैंने जो ये वीडियो है सिर्फ आंसर्स पे बनाई है। लेकिन अगर बच्चे कहेंगे, आप लोग कहेंगे कि मैम हमें एग्जाम्पल्स भी समझा दीजिए, तो मैं एग्जाम्पल्स ज़रूर समझाऊंगी। मैं उसके लिए फिर से अलग से वीडियो बना दूंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप लोग कहते हैं तो मैं बना दूंगी, ठीक है। और हमारे जो सभी आंसर्स हैं वो आपको Telegram Channel पे हमारे मिल जाएंगे रिटर्न फॉर्मेट में। उसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको सारे आंसर टाइम टू टाइम मिलते रहें, उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे। Okay, bye bye students.